केसी वैनुगोपाल जी तारिक कर्रा जी रजनी पाटिल जी विकार रसूल जी गुलाम मीर जी रबन बल्ला जी चरन जी चन्नी जी दिगविजे सिंग जी जेराम रमेश जी नीरज कुंदन जी शबाब सबरी जी कॉंग्रेस पार्टी के हमारे सब प्यारे कारे करता भाईयों और बहनों युवाओ प्रेस के हमारे मित्रों आप सब का यहां बहुत-बहुत स्वागत आप आज हमारे साथ भारत जोड़ो यात्रा में चले पेईस किलोमेटर चले आपने अपनी शक्ति इस यात्रा को दी हमारे साथ आप खड़े हुए आपने अपना प्यार दिया हमें इसके लिए मैं आप सब को दिल से धन्यवाद करता हूँ यह यात्रा चार महीने पहले हमने कन्या कुमारी में शुरू की थी बहुत कुछ सीखने दो मिला हम काफी आत्री हैं उनमें से शाहिए कोई भी यह ना कह पाए शुरूआत में कि हमें इतना हिंदुस्तान की जनता से सीखने को मिलेगा हर प्रदेश ने कुछ ना कुछ निया सिखाया किसानों ने मज़्दूरों ने छोटे वियाफारियों ने माताओं बहनों ने बच्चों ने अपनी दिल की बात रखी अपना दर्द रखा किसानों ने हमें देश की पॉलिसियों के बारे में बताया छोटे वियाफारियों ने जी एस्टी के बारे में नोट बंदी के बारे में कोविड में क्या हुआ क्या होना चाहिए था सब कुछ हमें बताया समझाया अलग अलग भाशाएं है अलग विजार है अलग हिस्ट्री है अलग इतियास है मगर सब एक साथ मिलकर मुखबत के साथ इस देश में रहते हैं जैसे मैंने कहा नफरत के बाजार में हम मुखबत की दुकान खोलने निकले थे और देखने को मिला कि लाखों करोडों लोगों ने इस देश में मुखबत की दुकाने खोली है हर प्रदेश में सरकों पे बारिश में गर्मी में सर्दी में हमें ये देखने को मिला देश के सामने कठीनाई जरूर है लोग तंत्र पे आकरमन हो रहा है उस बात को आप सबसे बहतर समझते हों यात्रा से पहले यात्रा से पहले हमने पार्लेमेंट में मुद्ध उठाने की कोशिश की लोग सवा में राज़त सवा में हमने भाष्टन देने की कोशिश की नोट बंदी पे गलत जी एस्टी पे किसान बिल पे जो चाइना हिंदुस्ताइन के जमीन ले गया है 2000 स्वेर किलोमेटर ले गया है उस पे मगर हमें लोग सवा में बोलना नहीं दिया जैसे हम बोलने की कोशिश करते थे माइक आफ कर दिया जाता थे मैंने बाशन के शुरुआत में आप सबसे कहा प्रेस के हमारे जो मित्र हैं उनका यहां मैंने स्वागत किया मगर इनका भी काम लोग तंत्र की रक्षा करने का होता है टीवी पे अखबारों में मैगजीन में सच्चा ही रखने का इंटा काम होता है पिछले प्रेस कॉंफरेंस में मैंने इंसे सवाल पूछा प्रेस वालों से सवाल पूछा हम तोर से यह पूछते हैं मैंने पूछा वह यह एक बात बताओ आप नरेंद्र मोदी जी का चेहरा 24 गंटे लिखाते हो आप अश्वरिया राई जी की बात करते हो अक्षे कुमार की बात रखते हो आप महिंगाई की बात क्यों नहीं रखते हो आप बेरोज़दारी की बात क्यों नहीं रखते हो जो जम्मू कश्मीर में गरीब लोगों से उनकी जमीन जो चीनी जा रही है वो हमें मीडिया में क्यों नहीं दिखाई देता जो कश्मीरी पंडितों के साथ यहां सरकार अन्याय कर रही है आज सुबह मेरे साथ मेरे से मिलने एक डेलिगेशन आया और उन्होंने अपनी बात रखी मैं हैरान हो गया उन्होंने कहा और मैं मीडिया के सामने एक कहना चाहता हूँ उन्होंने मुझसे कहा कि जब उनका डेलिगेशन लेटेनन गवर्नर के पास गया तो लेटेनन गवर्नर ने उनसे कहा कि तुम्हे भीक नहीं मागनी चाहिए यह देखिए लेटेनन गवर्नर ने कश्मीरी पंडितों के डेलिगेशन को कहा कि आपको भीक नहीं मागनी चाहिए लेटेनन गवर्नर जी यह भीक नहीं माग रहे है यह अपना हक माग रहे है और अगर आपको कुछ करना चाहिए तो आपको इनसे माफी मांगनी चाहिए यहां पे जम्मू कश्मीर में मैं आया अभी जम्मू में चल रहा हूँ और यहां पे आपके लोग मुझसे मिल रहे है माता है बहने युगा बच्चे किसान सब मिल रहे है यहां आते हैं सरत पे आते हैं मेरे साथ चलते हैं और अपनी दिल की बात रखते हैं दो तीन चीज़े मैं है जो मुझे कह रहे हैं मैं आपको कहना चाहता हूँ सबसे पहले मुझे कहते हैं कि जम्मू में जो पहले अभी आता हूं बेरोज़गारी के बारे में बूलता हूं कहते हैं कि जो पहले जम्मू के लोग वियापार करते थे जम्मू कश्मीर को जम्मू कश्मीर के लोग चलाते थे आज बाहर के लोग जम्मू और कश्मीर को चला रहे हैं और हमारा जो हक है हमारी जो आवाज है उसको अड्मिनिस्टेशन सुनता नहीं है सारा का सारा ट्रेड बाहर के लोग कर रहे हैं जम्मू कश्मीर के लोग देखते रहे गए पहली बार दूसरी बार हिंदुस्तान में सबसे ज़ादा बेरोजगारी सबसे ज़ादा बेरोजगारी जम्मू कश्मीर में है और जम्मू में है तो यहाँ पे स्ट्यूडन्स पढ़ाई करते हैं कोई एंजिनियर बनना चाहता है माता पिता शिक्षा के लिए पैसा देते हैं कोई डॉक्टर बनना चाहता है कोई लॉयर बनना चाहता है कोई आर्मी में जाना चाहता है पढ़ाई करने के बाद पता लगता है कि इस प्रदेश के लोग प्रदेश के युवा लोयर, डॉक्टर, एंजिनियर नहीं बन सकते हैं पहले एक और रास्ता था आर्मी का रास्ता था वो भी आज बन कर दिया है बीजेपी के लोग नई योजना लाए है अगनी वीर योजना लाए है और इनको जो आर्मी का इतोस है इनको वो ही नहीं समझ आया देखिए, किसी भी काम में किसी भी काम को सीखने में कम से कम साथ आठ साल लगते हैं सही बात है? सही? आप खाना पकाती हैं? आप तो कितने साल लगे? खाना पकाने में, सीखने में कितने साल लगे आपको? साथ आठ साल लगे? मतलब एक्सपार्ट आप साथ आठ साल में बनी? नहीं? तो किसी भी काम में साथ आठ साल लगते हैं आर्मी जो है एक परिवार है जो सेना लड़ती है वो रिष्टे के बल पे लड़ती है सेने के बीच में जो रिष्टा होता है उसके बल पे लड़ती है वो रिष्टा एक दो साल में बनता ही नहीं वो रिष्टा उस रिष्टे को बनने के लिए मजबूत होने के लिए कम से कम साथ आठ साल लगते हैं जो बीजेपी के लोग है इनको ये बात समझ नहीं आई ये सोचते हैं कि आर्मी की ट्रेनिंग छे महीने में हो जाएगी जो सीखना है वो छे महीने में हो जाएगा बिल्कुल नहीं आर्मी में सालों लगते हैं एक सेनिक को तियार करने के लिए सालों लगते हैं उस सेनिक और दूसरे सेनिकों के बीच में रिष्टा बनाने के लिए तो ये अगनिवीर योजना जो है ये हिंदुस्तान की सेना को कमजोर करने की योजना है और ये बिचारे जो हमारे आर्मी के लोग ही कह नहीं सकते हैं मगर मैं जानता हूँ गर इनसे पूचा जाए कि ये सारे के सारे कहेंगे ये अगनिवीर योजना के खिलाफ हैं अगनिवीर योजना गलत है तो वो रास्ता जो था वो भी बंद कर दिया इन लोगे पहले युगा आर्मी में जाता था पंदरा साल की उसकी सर्विस होती थी उसके बाद उसको पेंशन मिलती थी अगनी भी योजना में चार साल की सर्विस होगी उसके बाद सैनिकों को भर बेच दिया जाएगा उनकों कोई पेंशिन नहीं मिली तो ये जो देश का आर्मी के साथ रिष्टा है इससे खिलवार दर रहे है देश ने कहा था देश हर सैनिक से कहता है कि हम आपसे 15 साल मानते है उसके बाद हम आपकी पूरी जिंदगी आपको पेंशन देंगे आपकी इज़त करेंगे आपकी रिस्पेक्ट करेंगे आपकी रक्षा करेंगे तो ये अगनिवी रियोजना जो पहले युवाओं के लिए रास्ता देए ये भी इन्होंने बंद करती है बेरोज़ारी क्यों आरी है क्योंकि सर्वकार चुने हुए दो तीन उद्योग पत्यों के लिए काम कर लिए ये देखो यहां पे यहां पे आपका पूरा का पूरा वियापार जो भी आप करते हो सारा का सारा उन्ही दो तीन उद्योग पत्यों के हाथ चला जाएगा सचाई है और नरेंगर बोदी जी ने आपसे कहा आपसे कहा था कि देखिए नोट बंदी काले धन के खिलाफ योजना है काला धन मिट गया गया नहीं मिटा ना भाई और बेनों नोट बंदी और गलत जी एस्टी योजना है नहीं है ये हत्यार है ये छोटे वियापारियों को स्मॉल और मिडियल साइज बिजनस वालों को मारने के खतम करने के हत्यार है और सचाहिए है कि इस देश को रोजगार सिर्फ ये लोग दे सकते हैं ये जो दो तीन बड़े उद्योगपती हैं ये देश को रोजगार दे ही नहीं सकते हैं भी कोशिश कर लें Dodge लेन ये नहीं दे सकते है तो इन्हों ने क्या किया नरेंड्र भोधीजी और बीजेपी ने क्या किया जो हिंदूस्तान की रीड की हट्टी है जो रोजगार देने वाली रीड की हट्टी है चोटे वियापारी स्मॉल और मीडियम बिजनस इस रीर की हंडी को इन्होंने तोड़ दिया है इसी लिए आज पूरे देश में सिरफ जम्मू कश्मीर में नहीं पूरे देश में बेरोज़़ारी फैल रही है आप दूसरा सवाल पूछोगे महिंगाई इतनी क्यों बढ़ रही है वो ही कारण है पूरा पूरा धन हिंदुस्तान का दो-तीन उद्योग पतियों के जेव में जा रहा है पहले पेट्रोल का दाम क्या होता था आज कितना है तो रुपे तो जब आप आपके जेव में से जो पचास रुपे निकल रहे है वो कहा जा रहे है हवा में तो गाय नहीं हो रहे कही ना कहीं तो जा रहे होंगे क्या वो छोटे भी अपारियों के जेव में जा रहे है नई किसानों के जेव में जा रहे हैं क्या नई बेरोजगार योगाओं की जिम में जा रहे हैं क्या नई यह गैस सिलिंडर के दम बढ़ रहे हैं उसका पैसा कहा जा रहा है वो भी तिन चार लोगों के पास अभी यहाँ पे आपका सेव आते हैं सेव भिखते हैं फाइडा किसको जाएगा देख लेना तो पूरा का पूरा धन देश का पूरा का पूरा धन तीन-चार लोगों के हाथ में जा रहा है और बाकी हिंदुस्तान बेरोजगारी महिंगाई के कसाबना कर रहा इससे हमने यह यात्रा कन्या कुमारी से कश्मीर तक शुरू की और इसमें आपने हमारी जबर्दस मदद की है आप यह मत सोचे कि 3,500 किलोमेटर चलना असान यह असान काम नहीं है जो हमने शुरू किया था हमने सोचा की यह देखो काफी मुश्किल काम है मगर चलने के बाद पता लगा यह तो असान है कोई मुश्किल नहीं है इतना सुबह अम उठते पांच बजे सुबह उठते थे अभी हाँ पे सिक्योर्टी वालों ने कहाए कि साथ बजे निकलना है मैं चाहता था छे बजे निकल जाना चाहिए मगर इन्होंने का नहीं साथ बजे निकलेंगे चिट्टी लिग दी तो मैंने एकसेप्ट कर ली बात आदी टीशर में क्यों है आप इतना प्यार दे रहे हो इतनी मोहबबत दे रहे हो कि मैंने ठंड नहीं लग रही तो यह इनको बात नी समझाए थी आई नहीं सकती मैं आपको तानों पसीन आ रहा है मुझे भी तो यह मुद्दे है और सबसे बड़ा मुद्दा सबसे बड़ा मुद्दा आंत में जो आपका स्टेटूट का मुद्दा है उससे बड़ा कोई मुद्दा ही नहीं है तो आपका आपका हग पूरा हग इनों ने छीन लिया तो एकदम कॉंग्रेस पार्टी पूरा पूरा समर्तर आपको यह आपका स्टेट उड़े उसको रियंस्टेट करने में पूरा आम दम लगा दिए आपने आपने इतना प्यार दिया दिल से आपका मैं धन्यवाद करना चाहता हूँ और अभी हम आपके साथ और चलेंगे आपसे मिलेंगे इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद अच्छा पंक में तारचंद जी, फिर्जादा जी मुला राम जी और जो NC से नाशनल गॉन्फरेंस से यहाँ लीडर्स आये हैं उनका भी मैं स्वागत सकता हूँ धन्यवाद जै बहुत धन्यवाद बहुत जी, आप मेरे साथ बोलेगे नफराच चेले नफराच चेले